नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Kanhaiya GS World में। दोस्तों UPSI 28 नवंबर का एग्जाम खत्म हो चुका है और हम आ चुके हैं 100% रियल क्वेश्चन के साथ विथ उसका आंसर। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं सभी क्वेश्चन के बारे में। देखिए क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, लेकिन क्वेश्चन को हमने टाइप नहीं किया है, कॉपी पर ही लिख कर लाया है, लेकिन कोई बात नहीं, जितने भी क्वेश्चन है सभी ओरिजिनल है और सभी का आंसर सहित हम पूरा एनालिसिस करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना देरी किए हुए। और उससे पहले यदि आप Kanhaiya GS World पे पहली बार आए हैं तो यहाँ पे जो आपने लाल कलर वाला सब्सक्राइब लिखा है ना, उसको तो पहले दबा दीजिए, उसके बाद घंटा का निशान को ऑन कर लीजिए। ठीक है, और वीडियो पसंद वसंद आए तो लाइक भी कर दीजिए, दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। ठीक है, उम्मीद है आप लोग कर लिए होंगे और डेली एनालिसिस देख रहे होंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं क्या कुछ पूछा गया आज के वीडियो में। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखिए, आज करंट से बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिले, करंट से बहुत ही कम क्वेश्चन मिले हैं। ठीक है, लेकिन जितने मिले हम सभी क्वेश्चन आपके पास लाए हैं। देखिए एक पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया कि राष्ट्रपति की नियुक्ति, इतना मोटा कैसे आ गया। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा कि राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है। तो देखिए राष्ट्रपति से क्वेश्चन था, हालांकि क्वेश्चन एग्जैक्ट थोड़ा सा उसका लैंग्वेज चेंज था। तो इसकी नियुक्ति जान लीजिए आर्टिकल नंबर 55 में वर्णित है और सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं NV Ramana जो इस समय है, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की नियुक्ति करते हैं। अगला क्वेश्चन देखने को मिला कि अनुसूचित जनजाति आयोग का वर्णन किस अनुच्छेद में है। देखिए अनुसूचित जनजाति वाला कल भी पूछा था, आज भी पूछा है, हो सकता है आने वाले शिफ्टों में भी पूछे। तो अनुसूचित जाति और जनजाति दोनों रट के याद करके जाइए। तो देखिए अनुसूचित जनजाति आयोग का बात करें तो आर्टिकल 338 के क में लिखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं कि एंग्लो इंडियन के लिए सीट के आरक्षण की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है। तो देखिए इसकी व्यवस्था आर्टिकल नंबर 331 में की गई है, लोकसभा में 2 एंग्लो इंडियन मनोनीत करने के लिए। हालांकि अब जो ये वाली व्यवस्था है समाप्त कर दी गई है संशोधन के द्वारा। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था, गांधी जी के राजनैतिक गुरु कौन थे। तो गांधी जी के कई गुरु थे, लेकिन राजनैतिक गुरु की बात करें तो राजनैतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले साहब। ठीक है, जब यह गए थे दक्षिण अफ्रीका, फिर आए थे, मतलब दक्षिण अफ्रीका से आए थे, तो इनको गोपाल कृष्ण गोखले से हालांकि दक्षिण अफ्रीका में भी मुलाकात हो चुकी थी। अब देखिए अगला यहाँ पर एक अधिनियम से क्वेश्चन मिला कि राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, जिसे हिंदी में रासुका भी कहते हैं, तो इसको कब लाया गया था। तो अधिनियम कब आया, तो 1980 ईस्वी में अधिनियम आया था। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन मिला, इसे ऑप्शन से करने वाला क्वेश्चन था कि सबसे पहले कौन सा अधिनियम बनाया गया। तो ऑप्शन दे दिया था जल प्रदूषण पहले बनाया गया कि वायु प्रदूषण बनाया गया कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम मतलब बनाया गया, तो कौन सबसे पहले बनाया गया, तो वहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से वहाँ पर आप सही कर लिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया मौलिक अधिकार का वर्णन। देखिए मौलिक अधिकार मौलिक कर्तव्य खूब जम के पूछ रहा है, पिछले वाले शिफ्टों में यानी कि कल भी पूछा था और आज भी पूछा है, आने वाले शिफ्टों में भी पूछ सकता है। तो मौलिक अधिकार देखिए आर्टिकल 12 से 35 तक में लिखा गया इसे। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था यहाँ पर उच्च तापमान मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। उच्च तापमान मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो जान लीजिए उच्च तापमान मापने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग करते हैं। पायरोमीटर जो होता है इससे बहुत ही उच्च तापमान, 1000 से भी ऊपर तापमान को मापा जाता है पायरोमीटर से। यहाँ पर एक मंदिर से यानी कि इतिहास से कह सकते हैं देखने को क्वेश्चन मिला कि महाबलीपुरम मंदिर कहाँ स्थित है, तो महाबलीपुरम मंदिर जो दक्षिण भारत के तमिलनाडु नामक राज्य में स्थित है। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पूछा गया था विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया, तो विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय हिंदी दिवस की बात करें तो 14 सितंबर को मनाया जाता है। अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आर्टिकल नंबर 241 और 42 पूछा था, दोनों में से कोई एक पूछा था, हालांकि दोनों हमें बताया स्टूडेंट ने। तो आर्टिकल नंबर 241 पूछा गया था संघ तथा राज्य क्षेत्रों के लिए उसमें मतलब जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं उनके उच्च न्यायालय के बारे में बताया गया है आर्टिकल नंबर 241 में। फिर देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब आया, तो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 में इसे लाया गया था। फिर यहाँ पर देखिए भूमि अधिग्रहण अधिनियम पूछ दिया, यह कल भी पूछा था भूमि अधिग्रहण अधिनियम, तो भूमि अधिग्रहण अधिनियम जो है 1894 ईस्वी में आया था, ठीक है, भूमि अधिग्रहण अधिनियम। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया 8वीं अनुसूची में कौन सी भाषा नहीं है, तो देखिए ये क्या लिखा गया, तो 8वीं अनुसूची में देखिए कौन सी भाषा नहीं है, तो हम 22 भाषा है, 22 भाषाओं का नाम बता दे रहे हैं, उसके अलावा जो आया रहा होगा वही सही रहा होगा, ठीक है। तो देखिए क्या है, कश्मीरी, सिंधी, जो जो है हम बता रहे हैं, कश्मीरी, सिंधी, पंजाबी, हिंदी, बांग्ला, असमिया, उड़िया, फिर उसके बाद गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, मैथिली, संथाली, बोडो, डोगरी, ठीक है, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, उसके अलावा हो गया संस्कृत और उर्दू। जितनी हमने भाषा बताई 22 भाषाएं जो है कि संविधान के 8वीं अनुसूची में वर्णित हैं। इसके अलावा जो भी आंसर दिया रहा होगा उसमें लगाया रहा है, चाहे फारसी रहा हो चाहे फिर अरबी रहा हो, ये सब जो आंसर रहा होगा वह उसमें सही रहा होगा, गलत, ठीक है। तो 22 भाषाएँ वर्णित है, हमने नामों बता दिया। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन एक पूछा गया नीति निदेशक तत्वों के बारे में पूछा गया था, हालांकि एग्जैक्ट यही क्वेश्चन नहीं था, हम नीति निदेशक तत्व के बारे में बता दे रहे हैं। आर्टिकल नंबर 36 से 51 तक के बीच में इसका वर्णन किया गया है कि इसका नीति निदेशक तत्वों के बारे में, ठीक है। इसे राज्य अपनी इच्छा पर लागू करता है। एक क्वेश्चन यहाँ पर बायोलॉजी से देखने को मिला कि पूछा था हाथी पांव रोग किस मच्छर से कारण होता है, या फिर हाथी पांव रोग किसके कारण होता है, किस जीवाणु के कारण होता है, ठीक है। तो जान लिया हाथी पांव रोग को हम लोग कहते हैं फाइलेरिया, ठीक है, फाइलेरिया कहा जाता है, और यह मच्छर के काटने से होता है हाथी पांव। इसमें पांव जो होता है हाथी के समान मोटा जाता है। यहाँ क्वेश्चन अगला पूछा गया कि सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन भारत में कहाँ पाई जाती है। देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, क्या ऑक्सीजन पूछा था, अब ऑक्सीजन की बात करें तो ऐसे कैसे नाप सकते हैं, या फिर यही क्वेश्चन रहा तो आप बताइए नीचे कमेंट करके। और एक बार फिर से वीडियो यदि अभी तक आप देख रहे हैं इसका मतलब आपको अच्छा लग रहा होगा तो सब्सक्राइब कर दीजिए पहले तुरंत, बिना करे जाइएगा मत, और यहाँ पर घंटा का निशान दबा के लाइक वाइक कर दीजिए।
देखिए नेक्स्ट यहाँ पर एक क्वेश्चन करंट से पूछा गया था, जूम एप्लीकेशन को किसने बनाया था, ठीक है। तो जूम एप्लीकेशन जो होता है जिस पे मीटिंग वगैरह होती है ऑनलाइन, कई लोग साथ में करते हैं, तो उसकी देखिए स्थापना 2011 में किया गया था और इसको बनाया था एरिक युआन नाम के एक व्यक्ति ने। देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हिंदी का आ गया, अभी और भी जीएस का क्वेश्चन है तो रुके रहिए, जाइएगा मत। हिंदी से क्वेश्चन पूछा गया रौद्र रस का अस्थायी भाव, ठीक है। तो रौद्र रस क्या कहते हैं, क्रोध, ठीक है। और यहाँ पर देखिए स्वर संधि के बारे में पूछा था, दे दिया था ऑप्शन की स्वर संधि के उदाहरण बताइए। तो देखिए स्वर संधि का उदाहरण आपने देखकर बता दिया होगा। इसके देखिए 5 भेद होते हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि, यण और अयादि, 5 प्रकार की संधि होती हैं। देखिए और नेक्स्ट पहले हिंदी वाला कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए हिंदी में एक क्वेश्चन पूछा था, ट वर्ग का उच्चारण बताइए। तो मूर्धन्य जैसे ट वर्ग ट ठ ड ये दे दिया, पूछ दिया कहाँ से बोला जाता है, इसका उच्चारण बताइए। तो देखिए मूर्धन्य शब्द वो होते हैं जिसे बोलने पर हमारा जो जीभ है ऊपर तालू में मतलब लगता है। यहाँ पर देखिए तालु पे नहीं, तालु पे वाला दूसरा हो जाएगा, तो ये मूर्धन्य होगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया, भारतेंदु हरिश्चंद्र की कोई रचना दे दी गई थी, पूछी थी भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना कौन सी है। तो देखिए इनकी रचना जान लीजिए, भारत दुर्दशा, अंधेरी नगरी, दुर्लभ बंधु, ये सब भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचनाएं हैं। अलंकार से एक क्वेश्चन देखने को यहाँ पर मिला था, दे दिया था, कोई पंक्ति दे दी थी, ठीक है, कोई पंक्ति देकर उसमें पूछा था कि यह कौन सा अलंकार है, तो अलंकार आपने देखकर बता दिया होगा। और एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, जैसे होता है ना कर्ता कारक, कर्म कारण, करण, तो उसी तरह दे दिया था के लिए, के लिए में कौन सा कारक है, ठीक है। तो आपको पता है तो नीचे कमेंट कर बताइए। अब देखिए यहाँ पर उपसर्ग से 2 क्वेश्चन था और प्रत्यय से एक क्वेश्चन देखने को मिला था। अब देखिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक कल वाला है कि आज वाला है, देखिए देख लीजिए क्वेश्चन तो है। राजस्थान का लोक नृत्य अगर पूछे तो धूमर, घूमर, ढोल, अग्री, झूमर, ठीक है। और उसके अलावा देखिए यहाँ पर डीएसपी का फुल फॉर्म, यह शायद कल वाला लगता है। डीएसपी का फुल फॉर्म क्या होगा, deputy superintendent of police. IPC की धारा 350 अधिकारी के बल से हो जाएगा। अनुसूचित जाति आयोग 338 में हो जाएगा। जनजाति आयोग 338 क में हो जाएगा। केंद्रीय सतर्कता आयोग की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करते हैं। थानों में लिपिक का कार्य क्या होता है, हेड कांस्टेबल करता है। महाराष्ट्र की अगर बोली पूछे तो मराठी होगी, ठीक है। तो ये सब जो क्वेश्चन हमने आपको बता दिए, यदि इसका पीडीएफ चाहिए, इसका पेज चाहिए तो आ जाइए आप चैनल की प्लेलिस्ट चैनल मतलब डिस्क्रिप्शन में आ जाइए, वहाँ नीचे आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसमें आ जाइए, ऐड हो जाइए, आपको यहाँ पर वह उपलब्ध करा दिया जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक किए बगैर जाइएगा मत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।